नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel study tips पर। आशा करता हूं कि आप अपने और अपने परिवार का ख्याल रख रहे होंगे। दोस्तों, एक बहुत ही अहम जानकारी निकल कर आ रही है जिसे हम आप लोगों के साथ साझा करने के लिए आपके सामने उपस्थित हुए हैं। तो दोस्तों, जैसा कि हम लोग जान रहे हैं कि देश में अभी तक तो लोग ब्लैक फंगस का सामना कर रहे थे। जैसा कि ब्लैक फंगस को बहुत सारे राज्यों ने महामारी भी घोषित कर दिया है केंद्र सरकार के अपील पर। दोस्तों तो देखिए, ब्लैक फंगस से हम लोग अभी तक जूझ ही रहे थे कि अब बिहार के पटना में बिहार के पटना में white fungus का मामला सामने आया है। दोस्तों, वाइट ब्लैक फंगस कोरोना से ठीक हुए लोगों की आंखों की रोशनी को कम कर दे रहा है, तो white fungus सीधे फेफड़ों में असर डाल रहा है। दोस्तों, तो हम लोग जानेंगे अभी पूरे तरह से ब्लैक फंगस और white fungus के बारे में। हम लोगों ने ब्लैक फंगस से रिलेटेड एक वीडियो बनाया था जो कि आप हमारे प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। आज हम एक नई जानकारी, एक नई जानकारी, एक नई मुसीबत के से के बारे में आप लोगों को साझा करने के लिए हाजिर हुए हैं। दोस्तों, तो पटना में मिले white fungus के मरीज, बिहार में white fungus के मरीज मिले हैं। वहीं बिहार अभी कोरोना के संकट से जूझ ही रहा है कि ये नई मुसीबत आ पड़ी है। दोस्तों, तो हम लोग जैसा कि जानते थे, ब्लैक फंगस कोरोना से ठीक हुए लोगों की आंखों की रोशनी को कम कर दे रहा है, तो white fungus सीधे फेफड़ों पर असर डाल रहा है। तो जो जैसा जानकारी निकल कर आ रही है दोस्तों कि जो white fungus से फेफड़ों के साथ साथ नाखून, त्वचा, पेट, किडनी, मस्तिष्क, ये सारे प्राइवेट पार्ट प्राइवेट पार्ट और मुंह पर भी असर डाल सकते हैं। तो जैसा कि ये हमारा यहाँ पर दिख रहा है पीएमसीएच, तो पटना के सबसे बड़े अस्पताल पीएमसीएच के जो सबसे प्रोफेसर हैं, एक माइक्रोबायोलॉजी के प्रोफेसर हैं एसएन सिन्हा, उन्होंने इस बात की पुष्टि की है कि पटना में चार केस white fungus के हमारे सामने आए हैं। तो इस इस white fungus के क्या-क्या लक्षण है दोस्तों, तो ये देखते हैं कि यह ये जो white fungus है कोरोना की तरह ही फेफड़ों को नुकसान पहुंचाता है। जो कोरोना है ना, उसी के तरह ये जो white fungus है ये फेफड़ों में नुकसान पहुंचाता है। और इसके अलावा जो है ये फंगस नाखून, त्वचा, पेट, किडनी है ना, किडनी, प्राइवेट पार्ट और मुंह को भी प्रभावित कर रहा है। और डॉक्टर के हिसाब से जो प्रोफेसर एस एन सिन्हा के अनुसार इन इसका ट्रीटमेंट एंटी फंगल दवाओं से किया जा सकता है दोस्तों। तो क्या करना है कि आप लोगों को बहुत ही अभी सेफ रहने का ज़रूरत है, हम लोगों को बहुत सेफ रहने का ज़रूरत है, क्योंकि हमारा देश बहुत ही संकट से जूझ रहा है दोस्तों। तो चलिए आगे बात करते हैं कि कौन-कौन लोग ऐसे हैं जो इस white fungus से ज़्यादा अफेक्टेड हो सकते हैं। तो डॉक्टरों के अनुसार, विशेषज्ञों के अनुसार ऐसा है कि कमज़ोर इम्यूनिटी वाले लोग इस white fungus के शिकार हो रहे हैं। डायबिटिक मरीज जो बहुत दिनों से शुगर के पेशेंट हैं, शुगर के मतलब डायबिटीज़ से पीड़ित चले आ रहे हैं, या फिर जो लंबे समय से एस्टेरॉयड ले रहे हैं, या फिर कोरोना के टाइम पर जिन्हें ट्रीटमेंट के दरमियान में एस्टेरॉयड दिया जा रहा है दोस्तों, उन्हें भी ये इस white fungus को होने का खतरा है। तो क्या करना है कि अभी बहुत ही ध्यान देने का ज़रूरत है। तो इसका जो बचाव है, इसका बचाव जो है प्रोफेसर एस एन सिन्हा ने बताया है और विशेषज्ञों ने बताया है कि ऑक्सीजन या वेंटिलेटर पर रहने वाले जो रोग हैं, रोगी रोगी हैं, उनके लिए उच्च स्वच्छता, मतलब बहुत ही ज़्यादा साफ सफाई रखकर उसके चारों ओर बहुत ज़्यादा साफ सफाई, उसको बहुत अच्छे से मतलब जो उसका पानी दिया जाए वो उसको साफ पानी पिलाया जाए, ठीक है। साफ सफाई का ध्यान रखकर हम लोग क्या कर सकते हैं, इस white fungus से बचा जा सकता है दोस्तों। तो जैसा कि भारत में अभी तक जो वाइट ब्लैक फंगस के मामले 140 मामले मामले सामने आए थे, भारत में ब्लैक फंगस के 140 मामले सामने आए हैं। वहीं आज चार मामले जो कि white fungus के आए हैं और इस white fungus के हम लोगों ने लक्षण को देखा और इससे क्या-क्या बचाव किए जा सकते हैं, किस तरह से विशेषज्ञों के अनुसार हम लोगों ने देखा। तो जो है डॉक्टरों के अनुसार वो हम लोगों ने बात किया विशेषज्ञों के अनुसार, और पटना में ये white fungus देखा गया है दोस्तों। तो इसी जानकारी को आप लोगों के सामने साझा करने आए थे। अगर ये जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी है और ये जानकारी से आप कुछ जानकारी हासिल किए हैं तो दोस्तों हमारे वीडियोज़ पर कमेंट करें, लाइक करें और शेयर करें। और आप लोगों के लिए हम ऐसे ही नई-नई जानकारी निकाल कर लेकर आएंगे दोस्तों। तो तब तक के लिए अलविदा और सेफ रहें अपने परिवार के साथ।